प्रेस दे बेल आइकन ओन दी यूट्यूब अब और नेवर मिस अनादर अपडेट असलाम ओलेकुम विल्कम टो मैं चुनल टेक्निक अले मैं चली श्टू करते हैं तो दोस्तों अगर आपके आंड्रोइड मॉबाइल में मल्टीपल कॉल्ड रिकॉर्डिंग्स हैं और आप उन मल्टीपल कॉल्ड रिकॉर्डिंग्स को मर्च करके एक कम्प्लीट कॉल्ड रिकॉर्डिंग्स बनाना चाहते हैं तो इस विडियो के अंदर में आप लोगों को उसी का प्रोसस्स दिखाने वाला हूँ तो सबसे पहले आपको प्ले स्टोर पर जाना है और यहां पर आपको आडियो MP3 कटर के नेम से एक अप्लीकेशन मिल जाएगी तो इस अप्लीकेशन को इंस्टॉल करके ओपन कर लेना है और अप्लीकेशन ओपन करने के बाद आपको कुछ इस तरह का अंटरफेस देखने को मिल जाएगा तो आपको यहांपर merge audio ओले option पर ख़ली करने है और इसके बाद left side में उपर की तरफ add audio ओले option पर ख़लीक करने है तो यहां screen पर आपको अपने mobile के सारे MP3 files मिल जाएंगे और आप उपर की तरफ से MP3 file को search भी कर सकते है अगर आप रेट शैट में उपर की तरह फोल्डर वाली आईकॉन पर क्लिक करेंगे तो आपको अपने मुबाल के सारे MP3 फोल्डर्स मिल चांगे तो आपको सिंपली यहां पर अपने कॉल्ड रिकॉर्डिंग वाले फोल्डर को सलेट करना है और जैसा के आप देख सकते हैं मेरे पाफ चार अलग-अलग कॉल्ड रिकॉर्डिंग से तो मैं फिस्ट वाली कॉल्ड रिकॉर्डिंग को सलेट कर लेता हूं और इसके बाद आपको दोबार अचे आड आडियो वाले आप्शन पर क्लिक करना है और उपर की तरफ फॉल्डर वाले आइकॉन पर क्लिक करना है के बाद दोबार आज़े फॉल्डर पर जाना है और दूसरी कॉल्ड रिकॉर्डिंग को सलेट कर लेना है और सेम प्रोसेस को फालो करके जितने भी कॉल्ड रिकॉर्डिंग साबके उस फॉल्डर में जिस नहीं करना है बस आपको नीचे के तरफ ओके वाले ऑप्शन भी किली करने के बाद आपके मल्टिपल कॉल रिकॉर्डिंग्स एक कंप्लीट MP3 फाइल में कनवर्ड हो जाएंगे और यहां पर आपको इस MP3 फाइल का लोकेशन भी मिल जाएगा और जैसा के प्ले करने के बाद हम दीख सकते हैं यहां पर इस कॉल रिकॉर्डिंग का जो साइज है वो इंक्रीज हो चुका है तो इसी तरह आप भी अपने मिल्टिपल कॉल रिकॉर्डिंग्स को मर्च करके एक MP3 फाइल में कनवर्ड कर सकते हैं